दोस्तों, बिहार में एक और जो है शानदार वैकेंसी निकल के आ चुकी है। ये वैकेंसी बिहार लोकेशन की है, मतलब आपकी पोस्टिंग जो होगी बिहार के समस्तीपुर में होने वाली है। लेकिन ये जो जॉब है फ्रेंड्स, सेंट्रल लेवल वाला जॉब है। हम बात कर रहे हैं डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद केंद्र कृषि विश्वविद्यालय, यानी सेंट्रल एग्रीकल्चर जो यूनिवर्सिटी है समस्तीपुर पूसा में, उसके अंतर्गत जो ये वैकेंसी निकल के आ रही है, बहुत ही जबरदस्त है। सेंट्रल लेवल का आपको जो ये जॉब होने वाला है, क्योंकि ये जो विश्वविद्यालय है ये सेंट्रल लेवल की है, तो आपको यहाँ पे जॉब जो है निकला हुआ है। तो चलिए जानते हैं इस वैकेंसी के लिए कैसे फॉर्म को अप्लाई करना है। बारहवीं पास के लिए भी वैकेंसी है, ग्रेजुएशन पास के लिए वैकेंसी है, सब चीज जानते हैं। देखिए, आप आएंगे rpcau.ac.in, ये राजेंद्र प्रसाद केंद्र कृषि विश्वविद्यालय का ऑफिशियली वेबसाइट है। और यहाँ पे आप देखेंगे तो एक कैरियर का ऑप्शन मिलेगा, आप इस पे क्लिक करेंगे। जैसा आप इस पे क्लिक करेंगे एक पेज ओपन होगा। यहाँ आप देखेंगे तो एक जो है यहाँ पे देख सकते हैं various technical and administrative post इक्कीस सॉरी बाईस ग्यारह दो हजार तेईस के डेट में एक इनके द्वारा जो है ये पोस्ट शेयर किया गया है, जिसमें इस वैकेंसी के बारे में जानकारी दिया गया है। तो हमने यहाँ पे notification को डाउनलोड कर लिया है। हम आपको जो है थोड़ा सा notification के बारे में चर्चा करके बताते हैं, फिर मैं आपको जो एक लाइव फॉर्म फिल करके बताऊंगा। यहाँ पे online mode में आपको फॉर्म को अप्लाई करना है। जब फॉर्म अप्लाई कर देंगे उसके बाद जो है आपको भेजना भी है। और जनरल को, ओबीसी को फी लगेगा, बाकी एससी एसटी और फीमेल को कोई भी एप्लीकेशन फी यहाँ पे नहीं देना है फॉर्म भरने के लिए, फॉर्म फी फ्री है। तो बात करते हैं यहाँ पे फॉर्म का लास्ट डेट का, तो वो है 12 दिसंबर 2023। 12 दिसंबर 2023 तक आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पे देख सकते हैं चार तरह की अलग अलग वैकेंसी है। लोअर डिवीजन क्लर्क की वैकेंसी है, लेवल टू की सैलरी मिलेगी, यानी आपकी स्टार्टिंग सैलरी लेवल टू का मतलब समझ लीजिए यहाँ पे लगभग लगभग अट्ठाईस से तीस हजार यहाँ पे स्टार्टिंग सैलरी होगी, क्योंकि इसमें डीए पीए तमाम चीजें ऐड होती है। इसके वजह से फील्ड या फार्म टेक्नीशियन की वैकेंसी है, लेवल थ्री की सैलरी है, सोलह पोस्ट है इसमें। असिस्टेंट के चार पोस्ट है, लेवल सिक्स की सैलरी मिलेगी। ये ग्रेजुएशन पास पे है, ये बारहवीं पास पे है, ये आपका जो है इसमें आईटीआई शायद बोला गया है। इसके वजह से मेडिकल ऑफिसर की वैकेंसी है, दो पोस्ट यहाँ पे रहने वाले हैं। तो ये वैकेंसी है। यहाँ पे देखेंगे तो जनरल ईडब्ल्यूएस ओबीसी को हजार रुपये एप्लीकेशन फी है, और एससी एसटी विकलांग और वुमेन महिला, भले वो किसी भी कैटेगरी के हो, उनको कोई भी एप्लीकेशन फी नहीं देना है फॉर्म भरने के लिए, उनका फॉर्म फी फ्री है। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो पहले हम क्वालिफिकेशन के बारे में बात करते हैं, फिर मैं आपको एक लाइव फॉर्म फिल करके बताऊंगा। तो यहाँ पे हम बात करें अगर यहाँ पे जो एसेंशियल क्वालिफिकेशन है आपका फील्ड या फार्म टेक्नीशियन का, जिसमें सबसे ज्यादा पोस्ट है सोलह पोस्ट है, इसमें ग्रुप सी टाइप की वैकेंसी है, सेवेंथ सीपीसी लेवल थ्री की सैलरी मिलेगी, मैक्सिमम उम्र यहाँ तीस वर्ष बोला गया, मैट्रिक पास होने चाहिए और वन ईयर एक्सपीरियंस बोला गया इन रिलेवेंट फील्ड, मतलब जिस टेक्निकल में वैकेंसी निकाली गई है उस फील्ड में आपका जो है एक्सपीरियंस एक साल का होना चाहिए और मैट्रिक पास होना चाहिए, और या आईटीआई होना चाहिए उस स्टेट में जिस स्टेट में फॉर्म भरना चाहते हैं। एकेडमिक स्कोर भी यहाँ पे बोला गया है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। ये देखिए इसका जो सिलेक्शन प्रोसेस है ना, पहले ये क्या करेंगे ना, आपका जो है एक मेरिट जारी करेंगे, फिर आपका रिटन एग्जाम होगा।
तो एकेडमिक स्कोर यहाँ देखिए 0.25 into high school marks plus five marks for plus two and ITI with maximum 25 marks. मतलब ऐसे ये लोग देंगे जितने आपके मैट्रिक में परसेंटेज है, इंटर में परसेंटेज है, आईटीआई में परसेंटेज है, उसके हिसाब से लोग एक मार्क्स देंगे और उस मार्क्स के बेस पे एक लिस्ट तैयार करेंगे। उस लिस्ट में आप शामिल होंगे तो आपका रिटर्न एग्जाम होगा। यहाँ देखिए रिटर्न एग्जामिनेशन के बारे में बताया गया है और यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसेस है। Syllabus आपका हाई स्कूल वाला रहने वाला। असिस्टेंट की बात करें तो इसमें ग्रेजुएशन पास आप हैं तो फॉर्म को अप्लाई करेंगे। चार पोस्ट है, इसमें बैचलर डिग्री बोला गया है तो आप फॉर्म को अप्लाई करेंगे। इसका रिटर्न एग्जामिनेशन जो है थोड़ा सा अलग है, इसमें जो है आपका मार्क्स के बेस पे नहीं है, इसमें रिटर्न एग्जाम डायरेक्ट यहाँ पे सिलेक्शन होगा। ये जो टेक्नीशियन वाला था उसमें ये लोग मार्क्स दे रहे थे, देखिए यहाँ पे देख रहे हैं एकेडमिक स्कोर ये लोग दे रहे थे, लेकिन यहाँ पे जो असिस्टेंट वाला पोस्ट है इसमें ऐसा कुछ नहीं है। अब हम बात करें यहाँ पे लोअर डिवीजन क्लर्क की, तो इसमें आप देखेंगे तो मैक्सिमम उम्र 30 वर्ष बोला गया है और इंटरमीडिएट पास होनी चाहिए, हिंदी या इंग्लिश कंप्यूटर टाइपिंग आनी चाहिए और नॉलेज ऑफ कंप्यूटर एप्लीकेशन होना चाहिए। यहाँ पे आपका रिटर्न एग्जाम का Syllabus दिया हुआ है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसी बेस पे सिलेक्शन होने वाला, रिटर्न एग्जाम के बेस पे सिलेक्शन होने वाला है। तो आप समझ गए ओवरऑल इस वैकेंसी के बारे में। अब आइए जानते हैं कैसे आपको फॉर्म को अप्लाई करना है। अगर आपको डिटेल में notification चाहिए तो आप जो है R P C A U dot A C dot in की वेबसाइट पे जाके जो है जानकारी को पढ़ेंगे। अगर आप बोलेगा तो मैं अलग से डिटेल में एक वीडियो लेकर आऊंगा कैसे फॉर्म को अप्लाई, मतलब कैसे जो है क्या करना मतलब होता है सिलेक्शन वगैरह या एज लिमिट, सैलरी डिटेल में हम डिस्कस करेंगे। चलिए बात करते हैं कैसे फॉर्म को भरना है। तो इसका जो है ऑनलाइन का लिंक है, यहाँ देखिए क्लिक है टू अप्लाई नाउ का बटन मिला, इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ कंटिन्यू करेंगे। कंटिन्यू करते ही आपका जो इस प्रकार से देखिए एक पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे यूजर नेम पासवर्ड बोल रहा है, आपको सबसे पहले एक यूजर नेम पासवर्ड बनाना है। तो क्लिक here to register पे क्लिक करेंगे। जैसा आप इस पे क्लिक करेंगे, यहाँ पोस्ट चुनाव करना है, कौन से पोस्ट के लिए फॉर्म भरना चाहते हैं। अपना यूजर नेम एक आप डिसाइड करेंगे। मैं यहाँ पे जैसे डीएस हेल्पिंग एक यूजर नेम बनाता हूँ अपना। यहाँ देखिए जब ये यूजर नेम खाली रहेगा तो यहाँ टिक हो जाएगा। आप चाहे वो जो चाहे वो यूजर नेम बना सकते हैं, डिपेंड करता है आपके ऊपर। एक दो तीन ये भी यूज कर सकते हैं यूजर नेम में। यूजर नेम क्यों बना रहे हैं? ताकि आप लॉग इन कर सके इन द फ्यूचर में। फुल नेम लिखेंगे, पासवर्ड यहाँ बनाएंगे, मोबाइल नंबर यहाँ लिखेंगे, enter email ID, email ID लिखेंगे, रजिस्टर अकाउंट पे क्लिक करेंगे। इसके बाद से यहाँ पे बोल देगा कि your user registration has been completed successfully, आपको ओके करना है। ओके करते ही अब आपको क्या करना है, लॉग इन करना है। तो ये देखिए थोड़ा सा घूम रहा है, आपको मैसेज भी मिल जाएगा आपके मोबाइल पे। अब यहाँ पे ऑलरेडी हैव एन अकाउंट, अब आपको लॉगिन वाले पेज पे क्लिक करना है। देखिए यहाँ पे ऑटोमेटिक ये आ भी जाएगा लॉगिन वाला पेज। अब आपको वही वाला यूजर नेम लिखना है जो आपने पासवर्ड बनाया था, वो पासवर्ड आप यहाँ पे लिखेंगे और यहाँ लॉगिन करेंगे। लॉगिन करते ही आपका डैशबोर्ड यहाँ पे देखिए इस प्रकार से ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे आपको फॉर्म को अप्लाई करना है। तो यहाँ देखिए review and submit your application form, यहाँ क्लिक here का ऑप्शन है, या यहाँ पे personal information, education qualification, work experience, declaration करके फॉर्म को फाइनल सबमिट कर देनी है। तो ये चार स्टेप है, समझिए अच्छे से।
हम क्या करते हैं, यहाँ पर्सनल इन्फॉर्मेशन पे क्लिक करते हैं। इस प्रकार से देखिए हमारा फॉर्म खुल गया। यहाँ जेंडर हम बताएंगे, यहाँ नेशनलिटी बताएंगे, यहाँ डेट ऑफ बर्थ का चुनाव करेंगे, जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ यहाँ जो है लिख भी सकते हैं या चुनाव भी कर सकते हैं कैलेंडर से। आपका एज ऑटोमेटिक 12 दिसंबर 2023 तक बता देगा कितना आपका उम्र है। फादर्स नेम, मदर्स नेम, यहाँ मैरिड है कि अनमैरिड है, अपना कैटेगरी बताएंगे, जनरल है या एससी है या एसटी है, ओबीसी है, ईडब्ल्यूएस। अब देखिए यहाँ पे आप लोग काफी सारे लोग बोलेंगे कि ईबीसी नहीं शो रहा है। भाई मैंने आपको स्टार्टिंग बताया सेंट्रल लेवल की ये जॉब है, तो यहाँ ईबीसी का ऑप्शन ही नहीं आ रहा है। अगर बिहार की वैकेंसी रहती, सेंट्रल लेवल की नहीं रहती, तो ये जो है बिहार गवर्नमेंट की वैकेंसी नहीं है, ये सेंट्रल लेवल की आपका जो यहाँ जॉब लगेगा उसमें आप सेंट्रल कर्मचारी कहलाएंगे, केंद्र सरकार की कर्मचारी कहलाएंगे। तो इसीलिए यहाँ ईबीसी का ऑप्शन नहीं है, क्योंकि ये ओबीसी दो भागों में बढ़ जाता है जब आप बिहार में होते हैं तो, बिहार की गवर्नमेंट जॉब में अप्लाई करते हैं तो। यहाँ फिजिकली हैंडीकैप्ड है तो यस करें वरना नो करेंगे। प्लेस ऑफ सिटी स्टेट यहाँ लिखेंगे, आपका जो है बर्थ का सिटी कौन सा है और मतलब जन्म स्थान आपको बताना है, राज्य और सिटी। फिर यहाँ पे medium of examination for language paper test, जो आपका पेपर टेस्ट होगा सिलेक्शन प्रोसेस में रिटन एग्जाम, उसका लैंग्वेज आप क्या रखना चाहते हैं, हिंदी या अंग्रेजी। इसके बाद are you permanent employee at, आप ऑलरेडी परमानेंट एम्प्लॉय हैं राजेंद्र प्रसाद जो सेंट्रल यूनिवर्सिटी एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी है, तो अगर है तो हाँ करिए वरना नो करेंगे। एक्स सर्विस मैन है तो हाँ करिए वरना नो करेंगे। Do you have working knowledge of computer application, computer knowledge का वर्किंग नॉलेज है, यस नो में आपको बताना है। इसको से do you have a proficiency in Hindi या इंग्लिश कंप्यूटर टाइपिंग, आपको जो है हिंदी इंग्लिश टाइपिंग के बारे में पूछ रहा है तीस वर्ड पर मिनट, या तो हिंदी या तो इंग्लिश कोई एक बोला गया है, अपने अकॉर्डिंग यस नो बताएंगे। यहाँ आप नीचे आएंगे तो आपका एप्लीकेशन फी आपके जो कैटेगरी है उसके अकॉर्डिंग शो करेगा। यहाँ पे अपना फुल नेम लिखेंगे, सॉरी फुल एड्रेस लिखेंगे, जो भी आपका कोरस्पोंडेंस एड्रेस है, जैसे कि यहाँ पे विलेज, यहाँ पोस्ट, यहाँ थाना, ऐसे आप लिख सकते हैं। या नीचे भी दिया हुआ post office, police station, city, pin code, अपना राज्य चूज करेंगे। और यहाँ पे अगर सेम सेम है परमानेंट एड्रेस भी तो इसको टिक करेंगे, सेम सेम कॉपी हो जाएगा। अलग अलग है तो अलग अलग भी लिख सकते हैं। और ऑल इंडिया के लोग यहाँ फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होने वाला। तो इसको आप लिख के सेव पर्सनल इन्फॉर्मेशन पे क्लिक करेंगे। पर्सनल डिटेल सेव करने के बाद से आपका पर्सनल डिटेल सेव हो जाता है। यहाँ पे देखिए इस तरह से हो जाता है। आपको एजुकेशनल क्वालिफिकेशन पे क्लिक करना, आपको क्लिक कर करके जो चारों स्टेप पे जाना है, फॉर्म को अप्लाई करना। अब यहाँ पे अपना जो है क्वालिफिकेशन के बारे में ऐड करेंगे, जैसे दसवीं क्लास के बारे में पूछ रहा है सबसे पहले, जैसे नेम ऑफ कोर्स, तो यहाँ पे मैट्रिक लिख दीजिएगा। फिर यहाँ पे बोर्ड का नाम, पासिंग ईयर, डिवीजन फर्स्ट है कि सेकंड है ये पूछ रहा है। CGPA if grading is applicable, अगर आपका ग्रेडिंग वाला सिस्टम है तो आप बता सकते हैं। परसेंटेज ऑफ मार्क्स, कितना परसेंट है तो परसेंट आप यहाँ पे बताएंगे कि कितना परसेंट आपको मैट्रिक में मिला है। सब्जेक्ट स्टडी, आप कौन कौन से विषय पढ़े हुए, यहाँ पे आप जो है वो सभी विषय को ऐड करेंगे। और यहाँ पे बोल रहा है कि आपको सेव करना है तो ये सेव हो जाएगा ये वाला कॉलम। इसी तरह से आप क्या करेंगे, सभी जो है क्वालिफिकेशन को ऐड करेंगे जहां तक आपने पढ़ाई किया हुआ है, जिस भी पोस्ट पे अप्लाई कर रहे हैं उसमें जो मिनिमम क्वालिफिकेशन है उतना तक तो आपको ऐड करना है। जैसे क्लर्क वाले पोस्ट में दसवीं और बारहवीं को ऐड करिएगा, आईटीआई तो है नहीं तो आईटीआई ऐड मत करिएगा। <clears throat> जिसमें आईटीआई बोला गया है उसमें मैट्रिक और आईटीआई ऐड करिएगा। तो ये सब क्वालिफिकेशन आपको ऐड करना है। जिसमें बैचलर डिग्री बोला गया उसमें दसवीं, बारहवीं और बैचलर डिग्री को ऐड करेंगे। तो ऐसे आपको ऐड कर लेना है। ऐड करने के बाद से इन सबको क्या करेंगे, सेव कर लेंगे। सेव करने के बाद से आपको वर्क एक्सपीरियंस वाले ऑप्शन पे आ जाना है। यहाँ पे वर्क एक्सपीरियंस अगर आपके पास नहीं है तो आप वर्क एक्सपीरियंस को स्किप कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे स्किप कर दिया। हम सीधे आ गए हैं डिक्लेरेशन वाले ऑप्शन पे। यहाँ पे पूछ रहा है कि क्या आपको कभी पनिश किया गया है स्टडी के दौरान, कॉलेज के दौरान, यस नो में बताना है। क्या आप during your service convicted by court, court के द्वारा आपको कभी पनिश किया गया है? ये आपके जो है निगेटिविटी के बारे में पूछा गया है, आप यहाँ पे बता सकते हैं नो। और एनी अदर इंफॉर्मेशन या qualification relevant to the post applied, कुछ यहाँ लिखना चाहते हैं लिखिए, वरना इसे भी आप सेव करेंगे। सेव करते हुए डाटा सेव हो जाएगा। अब हम यहाँ आ जाएंगे डैशबोर्ड पे। डैशबोर्ड पे आते देखिए मेरा पचहत्तर परसेंट डाटा यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, अटैचमेंट पे क्लिक करेंगे। अटैचमेंट पे आने के बाद से हम यहाँ पे अपना जो है फोटोग्राफ को अटैच करेंगे, यहाँ पे सिग्नेचर को अटैच करेंगे और यहाँ पे आपको जो है कास्ट सर्टिफिकेट, अपना जाति सर्टिफिकेट अटैच करेंगे। यहाँ डेट ऑफ बर्थ का सर्टिफिकेट अटैच करना है, दसवीं का मार्कशीट अपलोड कर सकते हैं। यहाँ पे क्वालिफिकेशन दसवीं का जो है यहाँ पे सर्टिफिकेट अटैच करेंगे, फिर यहाँ पे बारहवीं का जो है सर्टिफिकेट को अटैच करेंगे। तो ये सभी जो है क्वालिफिकेशन को अटैच करेंगे। इसका पीडीएफ फाइल होना चाहिए, यहाँ पे बोला गया है, या जेपीजी पीएनजी भी एक्सेप्ट करेगा। यहाँ पे आपको फोटोग्राफ सिग्नेचर के बारे में बताया गया है, तो आप इस तरह से सबको अटैच करेंगे। तो हमने फ्रेंड्स यहाँ पे जो है डॉक्यूमेंट्स को भी अटैच कर दिया है। यहाँ पे देखिए फोटो सिग्नेचर आ गया है, यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स भी आ चुका है। हम वर्क एक्सपीरियंस को स्किप कर दिए हैं। अब आ जाते हैं डैशबोर्ड पे। अब यहाँ पे देखिए हमारा जो है पचहत्तर परसेंट जो है यहाँ पे कंप्लीट दिखा रहा है, अटैचमेंट हंड्रेड परसेंट कंप्लीट दिखा रहा है। यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है click here, preview and submit का ऑप्शन मिलेगा, आप इस पे क्लिक करेंगे। जिसमें इसे क्लिक करेंगे आपका सारा जो इन्फॉर्मेशन यहाँ पे शो हो जाता है कि जो भी आपने जानकारी दिया सब चीज सही कि नहीं है। यहाँ से डाउनलोड करना चाहते हैं डाउनलोड करके देख सकते हैं, प्रिंट करना चाहते हैं प्रिंट करके भी देख सकते हैं। यहाँ आप नीचे आएंगे, यहाँ पे आपको जो है एग्री करना है। यहाँ पे I agree I want to submit my application form, आप इस पे क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे आर यू श्योर, ओके कर देना। ओके करते ही congratulation your application has been submitted successfully, okay कर देना, यानी आपका सबमिट हो चुका है। यहाँ देखिए लिख रहा है your application your you have submitted your application form, मतलब आपका फॉर्म जो सबमिट हो चुका है। अब इसे क्या करेंगे, आप प्रिंट आउट निकालेंगे। देखिए यहाँ पे डाउनलोड का भी ऑप्शन है, प्रिंट का भी ऑप्शन, तो हम इसे डाउनलोड कर लेते हैं। ये मेरा डाउनलोड हो भी गया। अब हम इसे प्रिंट भी कर लेंगे डाउनलोड करने के बाद से। अब हम क्या करेंगे, इसको भेजना है। अगर आपका एप्लीकेशन फी लगता तो यहीं पे आपको एप्लीकेशन फी जमा करने का भी ऑप्शन आता। आप एप्लीकेशन फी पहले जमा करते, उसके बाद जो है आप यहाँ पे प्रिंट आउट निकाल पाते, मतलब सबमिट यहाँ पे लिख पाता आपका। मेरा हो चुका बिना वर्क एक्सपीरियंस। देखिए मैंने वर्क एक्सपीरियंस नहीं भरा हुआ है, यहाँ देखिए रेट दिखा रहा है। अगर आपके पास वर्क एक्सपीरियंस है तो दीजिए, वरना इसे आप छोड़ दीजिएगा, ठीक है ना, सबमिट हो जाएगा फॉर्म इजिली। अब इसको प्रिंट आउट निकालेंगे, प्रिंट आउट निकाल के आपको भेजना है। यहाँ देखिए आपको जो है यहाँ पे जानकारी दिया गया है। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है पेज नंबर पांच पे हाउ टू अप्लाई वाला में, तो आप ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म को पहले फिल करेंगे। और यहाँ पे बोला गया है कि interested and eligible candidates must submit online application link available on the university website. अब यहाँ बोला गया है and shall send the hard copy duly filled online application form complete in the respects duly स्पाइरल बॉन्ड या hard bound and continuously page number along with self attested copy of each testimonials certificates या supporting documents in the sealed envelope. यहाँ लिखा हुआ है सुपर स्क्राइबिंग करना है आपको application form from the post of dash and employment notice number इतना। तो एम्प्लॉयमेंट नोटिस नंबर आपको सबसे ऊपर में मिल जाएगा। ये देखिए आपका ये एम्प्लॉयमेंट नोटिस नंबर है, ये आप लिखेंगे और आपको क्या करना है, पांच नंबर पेज पे जो इंस्ट्रक्शन दिया गया है उसको फॉलो करते हुए आप जो इस एड्रेस पे भेज देना है। अब कैसे भेजना है तो देखिए आप एक लिफाफा लेंगे, उसके ऊपर ये आप लिखेंगे पहले और उसके बाद से आप जहां भेजना है उसका एड्रेस लिखेंगे और फ्रॉम अपना एड्रेस लिखेंगे और उसको रजिस्टर या स्पीड पोस्ट से भेज देंगे। उसके अंदर क्या क्या रखना है तो जो भी आपका आवेदन फॉर्म डाउनलोड हुआ है वो उसका हार्ड कॉपी प्रिंट आउट निकाल के और उसके साथ आपको जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं जैसे कि मैट्रिक, इंटर, ये सब डॉक्यूमेंट्स क्या करेंगे, अटैच करेंगे और अटैच करके जो है आप भेजेंगे। कंप्यूटर का सर्टिफिकेट तो कंप्यूटर सर्टिफिकेट भी आप अटैच करेंगे, मतलब जो भी आपके डॉक्यूमेंट्स है, आधार कार्ड भी अटैच कर दीजिएगा और उस सब अटैच करके सेल्फ अटेस्टेड होना चाहिए, उसका फोटो कॉपी अटैच करना है और आपको भेजना है और उस पर पेज नंबरिंग कर देना है। यहाँ लिखा हुआ है बाउंड या hard bound and continuously page numbered, देख रहे हैं ना, तो पेज नंबरिंग कर दीजिएगा एक दो तीन ऐसे करके और उसको आप भेजेंगे। तो ये जो है भेजने का प्रोसेस है और जब तक नहीं भेजेंगे आपका फॉर्म फाइनल सबमिट नहीं माना जाएगा। आई होप फ्रेंड्स आपको समझ में आया होगा कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद केंद्र कृषि विश्वविद्यालय में कैसे फॉर्म को अप्लाई करना है। स्टेप बाय स्टेप मैंने आपको फॉर्म भर के बता दिया। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।